बताया था पहले भी आपको, कल भी बताया था कौन सा चैप्टर स्टार्ट करना है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन वर्ग समीकरण। है ना, टेंथ में भी आपने कुछ पढ़ा है क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ओके, तो वॉइस क्लियर है, सभी को समझ में आ रहा है? वॉइस और वीडियो दोनों क्लियर है?
Yes sir.
Okay, है ना, तो हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन की बात कर रहे हैं, वर्ग समीकरण। A x square plus b x plus c equal to zero. A x square plus b x plus c equal to zero, इसको हम द्विघात समीकरण या वर्ग समीकरण इंग्लिश में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोलते हैं। यस, न्यू चैप्टर है quadratic equation, new chapter, next chapter quadratic equation. जो मैंने मॉड्यूल आपको शेयर किया है ग्रुप पर, है ना, उसमें उसी में next chapter basic maths complete होता है, उसके बाद क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ओके, है ना, तो वर्ग समीकरण a x square plus b x plus c equal to zero, where a equal not zero. A zero नहीं होना चाहिए। मालूम है क्यों नहीं जीरो नहीं होना चाहिए? अगर ए जीरो हो गया तो इक्वेशन का फॉर्म बचेगा b x plus c equal to zero और वो एक रेखिक समीकरण हो जाएगा। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन वर्ग समीकरण होने के लिए कंपल्सन है एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट ए शून्य नहीं होना चाहिए, ए जीरो नहीं होना चाहिए। ओके, ये जो ए बी सी है इनको हम वर्ग समीकरण के गुणांक कॉफिशिएंट ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन कहते हैं। A B C are called coefficient of quadratic equation and a is called leading coefficient. A को हम लीडिंग कॉफिशिएंट क्यों बोलते हैं? क्योंकि अगर बी और सी जीरो हो जाएँ तब भी वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, लेकिन अगर ए जीरो हो जाए तो वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है या नहीं वो एक ही वैल्यू पर डिपेंड करता है, इसलिए हम ए को लीडिंग कॉफिशिएंट, हिंदी में बोलें तो नेतृत्वकारी गुणांक कहते हैं। Okay, a x square plus b x plus c equal to zero, जहाँ ए का मान शून्य नहीं है, इसे हम वर्ग समीकरण कहते हैं।
अगर ए बी सी जो वर्ग समीकरण के गुणांक वास्तविक संख्याएँ हैं, रियल नंबर है, A B C belongs to R और ऑब्वियसली ए इक्वल नॉट ज़ीरो, तो इस वर्ग समीकरण को हम वास्तविक गुणांकों वाला वर्ग समीकरण कहते हैं। वास्तविक गुणांकों वाला, वास्तविक गुणांकों वाला वर्ग समीकरण कहते हैं। अगर एबीसी वास्तविक संख्या है, अगर एबीसी वास्तविक संख्याएँ नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, तब भी वर्ग समीकरण होगा वो, तब भी वो वर्ग समीकरण होगा। वास्तविक नहीं होंगी तो क्या होगी, जैसे मतलब सी की वैल्यू आयोटा की टर्म में थ्री प्लस आयोटा, आयोटा मालूम है इमेजिनरी नंबर होता, बताया था मैंने एक दिन, आयोटा कॉम्प्लेक्स नंबर होता है, आयोटा का मान अंडर रूट माइनस वन होता है, यस। तो अगर एबीसी वास्तविक संख्या नहीं होते, सम्मिश्र संख्या होते, तब भी वर्ग समीकरण तो रहता हो, लेकिन वो वर्ग समीकरण वास्तविक गुणांकों वाला वर्ग समीकरण नहीं कहलाता। वास्तविक गुणांकों वाला वर्ग समीकरण होने के लिए एबीसी वास्तविक संख्या होना चाहिए। A x square plus b x plus c equal to zero के गुणांक एबीसी वास्तविक संख्या ही होना चाहिए। और इस चैप्टर में जो हमारी पूरी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है वो वास्तविक गुणांकों वाला वर्ग समीकरण की थ्योरी हमें पढ़ना। किस वर्ग समीकरण की थ्योरी हम पढ़ने वाले हैं पूरे चैप्टर में? A x square plus b x plus c equal to zero, जहां ए बी सी वास्तविक संख्या है। ए बी सी वास्तविक संख्या है, मतलब वास्तविक गुणांकों वाले वर्ग समीकरण की ही थ्योरी पढ़ना। क्लियर हो गया? ओके। तो अब हम इस वर्ग समीकरण को हल करने के लिए हमने दो विधियां पढ़ी हैं, एक गुणनखंड विधि और एक सूत्र विधि। फॉर्मूला मेथड, सूत्र विधि, फैक्टराइजेशन मेथड, गुणनखंड विधि, है ना। तो गुणनखंड विधि हम सभी को मालूम है, ये वर्ग समीकरण है, इसको हल करना है, सभी को मालूम है गुणनखंड विधि। मिडिल टर्म को स्प्लिट करो, सेवन और four, x, x minus seven minus four, x minus seven equal to zero. So x minus seven, x minus four equal to zero, x minus seven equal to zero और x minus four equal to zero. तो दो मूल आ गए, दो हल आ गए, फोर कॉमा सेवन।
समझ में आई क्या गुणनखंड विधि? बिल्कुल, फोर कॉमा गुणनखंड विधि, राइट। फैक्टराइजेशन मेथड, हल करने की विधि, वर्ग समीकरण को हल करने की पहली विधि गुणनखंड विधि, जिसमें हमने मिडिल टर्म को स्प्लिट कर दिया, फैक्टर हो गए, फैक्टर करके हल निकाल लिए, x इक्वल टू फोर और x equal to seven. Clear? इसी क्वेश्चन को हम फॉर्मूला मेथड से भी कर सकते हैं। फॉर्मूला सबको पता है, फॉर्मूला सभी को पता है, x equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. ठीक है, तो हम नेक्स्ट स्लाइड पर आ रहे हैं, फॉर्मूले की बात करते हैं। क्वाड्रेटिक को सॉल्व करने का formula a x square plus b x plus c equal to zero. इसको हल करने के लिए फॉर्मूला है minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. सबको मालूम है ये फॉर्मूला? हाँ, कैसे आया ये भी मालूम है। ये फॉर्मूला हमने कैसे निकाला है? बाय मेकिंग परफेक्ट स्क्वायर, नहीं मालूम? पूर्ण वर्ग बनाकर। चलिए मैं फॉर्मूला प्रूव करके बताता हूं, ध्यान देंगे, है ना। फॉर्मूला निकालना आना चाहिए, वैसे आपको पता होना चाहिए फॉर्मूला कैसे आया। A x square plus b x plus c equal to zero. देखेंगे ध्यान से, ए हमने कॉमन ले लिया, ठीक है। अब अगर हम पूर्ण वर्ग बनाना सभी को आता है, कैसे बनाते हैं? जो x का गुणांक है b अपॉन ए, इसका हाफ करते हैं, b upon two ए का स्क्वायर ऐड करते हैं और उसी का स्क्वायर सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो ये चाहे तो हम ए से भाग देते हैं, क्योंकि ए अशून्य संख्या मालूम है हमें, ए नॉन जीरो है, तो ए से डिवाइड कर दिया दोनों साइड। ए से दोनों पक्षों में भाग देने के बाद चाहे तो हम सी बाई ए को उधर भी ले जाएं, तो माइनस सी बाई ए हो गया। इतना समझ में आया? अब हमने क्या किया, x का गुणांक जो है बी बाई ए उसका हाफ किया, तो बी बाई टू ए का होल स्क्वायर दोनों साइड जोड़ दिया, लेफ़्ट हैंड साइड में भी ऐड कर दिया, राइट हैंड साइड में भी ऐड। तो लेफ़्ट हैंड साइड में बन गया A square plus B square plus two A B, two into B by two A into X, है ना? समझ में आया क्या? टू और ए की जगह एक्स और बी की जगह बी बाई टू ए, तो टू से टू कैंसिल हो गया, तो ये आइडेंटिटी बन गई A square plus B square plus two A B, A plus B whole square. इधर क्या आ गया? B square by four A square minus C by A. LCM ले लें, four A square B square minus four A C, ठीक है। तो अब स्क्वायर रूट लें, दोनों पक्षों का वर्गमूल लें, इक्वल्स टू, तो क्या आ जाएगा उधर? Plus minus under root B square minus four A C upon four A square. तो इसको क्या लिख सकते हैं? B square minus four A C upon two A. ये समझ में आया? नेक्स्ट लाइन यहाँ देख लें, यहाँ लिख देता हूँ मैं, x equal to minus B by two A, जो बी बाई टू ए उधर ले गए, minus B by two A plus minus B square minus four A C upon two. तो एलसीएम ले लिया, तो माइनस बी प्लस माइनस। समझ में आया फॉर्मूला कैसे प्रूव किया? तो अब हमें फॉर्मूला क्वेश्चन में प्रूव करने की जरूरत नहीं है, हमें तो डायरेक्ट फॉर्मूला लर्न करके क्वेश्चन में अप्लाई करना है। कौन सी fourth line? First, second, third, fourth. पूर्ण वर्ग बनाया बेटा, पूर्ण वर्ग बनाने का प्रोसेस होता है, पूर्ण वर्ग बनाने का प्रोसेस होता है जो एक्स, एक्स में पूर्ण वर्ग बनाना है, तो जो एक्स स्क्वायर का पद है और एक एक्स का पद है, तो जो एक्स का गुणांक होता है उसका हाफ करते हैं, उसका आधा करते हैं, उसी का वर्ग जोड़ देते हैं दोनों पक्षों में। तो यहाँ बोलते हैं पूर्ण वर्ग बनाने के लिए उसी का वर्ग जोड़ देते हैं और उसी का वर्ग घटा देते हैं। तो हमने घटाने की जगह क्या किया, इधर ही घटाते फिर उसको उधर ले जाते, तो डायरेक्ट उधर ही लिख दिया। तो x का गुणांक है b बाय ए, उसका हाफ किया, आधा किया तो आया b बाई टू ए, तो दोनों पक्षों में b by two ए का वर्ग जोड़ दिया। ऐसा कर देने से लेफ्ट हैंड साइड में बन गया A square plus B square plus two A B, तो x plus B by two A whole square. समझ में आया सभी को? तो फॉर्मूले का डेरिवेशन समझ में आया कैसे? ओके, तो हमें तो क्या करना है क्वेश्चन में फॉर्मूला अप्लाई करना है, लेकिन अगर पॉसिबल है तो फैक्टराइजेशन मेथड में कम टाइम लगता है। भाई इसमें हम पहले ये ए बी सी की वैल्यू रखेंगे, फिर प्लस साइन लेंगे, फिर माइनस साइन लेंगे। अगर फैक्टर पॉसिबल है तो डायरेक्ट फैक्टर करेंगे, ठीक है।
जैसे अभी हमने x square minus seven x plus twenty eight equal to zero किया था, फैक्टर करके आंसर आए थे सेवन और फोर। फॉर्मूले से भी कर सकते हैं, फॉर्मूले में ज़्यादा टाइम लग जाएगा, अप्लाई करें। ए वन है, बी माइनस सेवन है, सी ट्वेंटी एट है, ये सबको मालूम है। ए बी सी कैसे लिखा, A x square plus B x plus C बराबर जीरो से कंपेयर किया तो गुणांक आ गए one, A one, B minus seven, C twenty eight. Formula apply करें, x equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. So x equal to plus minus forty nine four a c. Question सही नहीं लिखा मैंने, क्वेश्चन ये नहीं था अभी जो किया था, क्या था क्वेश्चन? इसके तो इमेजिनरी रूट आएँगे eleven x plus twenty eight, question यही था, ठीक है। X square minus eleven x plus twenty eight, change कर देता हूँ मैं, बीच, बीच वाला मैंने कॉफिशिएंट रॉन्ग ले लिया है ना। और अगर जो पिछला क्वेश्चन था उस वो भी सॉल्व करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, इमेजिनरी रूट्स आ जाएँगे, छोड़ देंगे फिर उसको, ठीक है। तो x square minus eleven x plus twenty eight, तो यहाँ क्या आएगा इलेवन, यहाँ क्या आएगा इलेवन, ठीक है। चेंज कर दिया, समझ में आया? मैंने लास्ट क्वेश्चन की कॉपी की पर वो कॉफिशिएंट रॉन्ग कॉपी कर लिया। X square minus eleven x plus twenty eight equal to zero, right. तो क्या आ गया A one B minus eleven C twenty eight, ठीक है। कितना आ गया, ठीक है, करेंगे कितना आएगा upon two a, x equal to seven plus minus कितना होगा seven plus minus plus sign लेंगे इलेवन कर लिया था, कितना आ जाएगा इलेवन, ठीक है बेटा, eleven plus three fourteen by two, और माइनस साइन लेंगे Three by two तो कितना हो जाएगा? तो सेवन और फोर, ठीक है ना? समझ में आ गया? ओके, ये तो फॉर पिछले लास्ट क्वेश्चन कर चुका था, फॉर्मूले से बताया है ना। ओके, लेकिन अब कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसमें हमें फॉर्मूले ही लगाना पड़ेगा, हम मिडिल टर्म स्प्लिट आसानी से नहीं होगी। X square minus two x minus four equal to zero, x square minus two x minus four equal to zero, middle term split कर पा रहे हैं? नहीं, तो फिर यहाँ पर हमें फॉर्मूला ही लगाना पड़ेगा, माइनस बी है ना, डायरेक्ट लिखूं अब, बी नेगेटिव है तो प्लस हो गया, plus minus under root b square minus four a c upon two a, plus minus under root twenty by two, twenty के factor two into two into five, two common निकाला, one plus minus root five, दो रूट आ गए, एक वन माइनस रूट फाइव और दूसरा आ गया वन प्लस रूट, दो मूल आ गए, दो हल आ गए। बात समझ में आई क्या सभी को? ओके, तो फॉर्मूला मेथड भी समझ में आ गया, फैक्टराइजेशन मेथड भी समझ में आ गया। डिपेंड करता है, अगर पॉसिबल है फैक्टराइजेशन, फैक्टर करना तो फैक्टर ही करना चाहिए, गुणनखंड विधि लगाना चाहिए, क्योंकि फॉर्मूले में टाइम लगता है। ओके, ये क्या थी वर्ग समीकरण को हल करने की विधियाँ, फॉर्मूले का डेरिवेशन भी बताया मैंने, ठीक है। अब हम आगे बात करते हैं वर्ग समीकरण में परिवर्तनीय समीकरण। ऐसे कुछ समीकरण होंगे जो वर्ग समीकरण नहीं है, लेकिन हम उनको वर्ग समीकरण में परिवर्तित करके उन समीकरणों को हल कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि अगर फोर्थ डिग्री में है एक्स की पावर फोर में, तो एक्स स्क्वायर को टी मान लें, है ना, कुछ सब्सटीट्यूट करके। और कुछ मेथड हम पिछले चैप्टर्स में भी देख चुके हैं, है ना, तो उन्हीं पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस करेंगे हम।
वर्ग समीकरण में परिवर्तनीय समीकरण, मतलब क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कन्वर्ट करके हमें वर्ग समीकरण में बदल के उस समीकरण को, देखो ओरिजिनली ये इक्वेशन वर्ग समीकरण नहीं है, वर्ग समीकरण का तो फॉर्म क्या होता है, A x square plus B x plus C equal to zero. तो इसको कुछ ऐसा कुछ करें कि वर्ग समीकरण बन जाए और हल कर लें। ये वाला फॉर्म हम लास्ट चैप्टर में पढ़ा चुके हैं, याद है क्या किस किस कंसेप्ट के साथ पढ़ाया था ये फॉर्म? चरघातांकी समीकरण में चार टाइप बत, फोर टाइप्स बताए थे हल करने के, थ्री टाइप्स, उसमें सेकंड टाइप का ए और बी पार्ट है, बी पार्ट बताया था, तो कर सकते हैं सभी। क्लिक करो, क्या करोगे, कैसे बदलोगे वर्ग समीकरण में? Five plus two root six to the power x square minus three को क्या लोगे, टी। अगर इसको टी ले लिया तो ये जो five minus two root six की power x square minus three है, ये क्या है actually one upon five plus two root six to the power x square minus three के इक्वल है। क्यों है? क्योंकि ये दोनों का गुणनफल वन है, ये एक दूसरे के व्युत्क्रम है, तो ये क्या हो गया वन बाई टी। ठीक है, तो इक्वेशन बन गई आपकी t plus one by t equal to ten. ठीक है, एलसीएम ले लें, t square minus ten t plus one equal to zero, right है ना। एलसीएम ले लिया, इसको इधर ले आए, हाँ क्वाड्रेटिक का फॉर्मूला लगाया, minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. Ninety six sixteen six ninety six. ठीक है, तो टी की वैल्यू आ गई टू से divide five plus minus two root six. समझ में आया? तो टी की एक वैल्यू आ गई five plus two root six, दूसरी आ गई five minus two root six. यहाँ क्यों लिया ये प्रॉब्लम? हमने ये इसको टी मान कर मान लिया जिससे कि वो वर्ग समीकरण में चेंज हो गया, है ना। ये वाला फॉर्म हम एक बार रिपीट हो रहा है एक्चुअली। हाँ, टी की वैल्यू, टी किसको माना था? Five plus two root six whole power x square minus three. तो यहाँ बेस है five plus two root six, power क्या कर देंगे वन, बेस सेम है, पावर इक्वेट कर दें फोर प्लस माइनस टू। ठीक है, इधर five plus two root six, five two root six x square minus three.
हाँ ये five minus two root six को क्या लिखेंगे? One upon five plus two root six और ऊपर ले जाएँगे तो five plus two root six whole power one whole power minus one ठीक है? Five minus two root six को क्या लिखा? One upon five plus two root six ऊपर ले जाएँगे तो five plus two root six whole power minus x square minus three तो x square equal to two तो x equal to plus minus root finally solutions लिखें तो फोर सॉल्यूशंस आ गए। Plus minus root two plus root two minus root two और प्लस टू माइनस टू अरे, समझ में आ गया कि सभी को? वर्ग समीकरण में परिवर्तनीय समीकरण। ठीक है? और कुछ एग्जांपल लेते हैं। ये हो गया सभी का कंप्लीट ये फॉर्म ऑलरेडी हम लास्ट चैप्टर में पढ़ चुके हैं। ओके नेक्स्ट फॉर्म पे आते हैं। हम्म। हाँ second x plus one by x whole square equal to four plus three by two x plus one by x है ना सेकेंड क्वेश्चन क्या है हमारा? X plus one by x whole square equal to four plus three by two x minus one by x यही है। वर्ग समीकरण में बदलना है और फिर हल करना है। तो ध्यान से देखें यहाँ x plus one by x और x minus one by x को रिलेट करना पड़ेगा। X plus one by x a plus b whole square और ये x minus one by x तो देखो आइडेंटिटी होती है। एल्जेब्रिक आइडेंटिटी ये बताई भी थी। A plus b whole square equal to a minus b whole square plus four a b तो देखिए, अगर इसमें ए की जगह एक्स और बी की जगह वन बाय एक्स रख दें, क्या हो जाएगा? फोर एक्स ए की जगह एक्स और बी की जगह one by x x one by x cancel हो। तो x plus one by x के होल स्क्वायर के प्लेस पर इस इक्वेशन में हम क्या सब्सटीट्यूट कर दें? समझ में आ गया? ठीक है।
इधर भी फोर था ना, ये तो हमने किसकी जगह रखा है, लेफ्ट हैंड साइड के प्लेस पर, x plus one by x whole square के प्लेस पर ये राइट हैंड साइड में क्या है, four plus three by two x minus one by x. ठीक है, ये फोर से फोर कैंसिल। तो अब ये जो बचा हुआ फॉर्म है ये वर्ग समीकरण है एक्चुअली। देखिए हम अगर इसको टी ले लेंगे तो टी स्क्वायर वर्ग समीकरण में रिड्यूस कर सकते हैं। ठीक है, तो टी कॉमन, इसको इधर लाए और टी कॉमन लिया, तो टी की दो वैल्यू आ गई, टी इक्वल टू जीरो और t equal to three by two. ठीक है, तो t equal to zero, x square minus one upon x equal to zero, x square minus one equal to zero, तो x equal to plus minus one. समझ में आया, x equal to plus minus one. अब इस फॉर्म को भी सॉल्व करें, x minus one by x equal to three by two. हाँ, टू एक्स स्क्वायर थोड़ा डायरेक्ट लिखूंगा मैं, minus two equal to three x, two x square minus three x minus two, है ना। मिडिल टर्म स्प्लिट कर दें, two x square minus four x plus x minus two equal to zero, तो two x x minus two plus one x minus two, तो finally x minus two two x plus one equal to zero. Final answer या लिख दूं इसका फाइनल आंसर क्या आया, x equal to minus one plus minus one, और उधर से क्या मिलेगा, माइनस वन बाई टू और टू। समझ में आया, फोर सॉल्यूशंस। तो यहाँ पर भी हमने क्या किया, वर्ग समीकरण में परिवर्तित करके हल किया है। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की और बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है x plus two, x plus three, x plus eight, x plus twelve equal to four x square. ठीक है, यहाँ तक हो गया, सभी को, सभी का समझ, सभी को समझ में आ चुका है किस तरह से हमने वर्ग समीकरण में परिवर्तित किया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन था x plus two, x plus three, x plus eight, x plus twelve equal to four x square.
Four x square. हाँ, कैसे वर्ग समीकरण में परिवर्तित करें, तो देखें ध्यान से, ये टू और ये ट्वेल्व का इंटू ट्वेंटी फोर और इधर थ्री और एट का इंटू ट्वेंटी फोर, तो इन दोनों फैक्टर का मल्टीप्लाई कर लें इन दोनों, तो फर्स्ट और लास्ट का मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, क्या आएगा x square plus twelve x plus two x plus fourteen x plus twenty four, और इन दोनों का मल्टीप्लाई किया x square plus eight x plus three x, eleven x plus twenty four, right. अब देखो मैं एक्स स्क्वायर से दोनों पक्षों में अगर डिवाइड कर दूं तभी कर सकता हूं जब लिख दूं कि भाई एक्स जीरो नहीं है, एक्स, और देख लें अगर एक्स जीरो होता तो राइट हैंड साइड जीरो हो जाता और लेफ्ट हैंड साइड में आ जाता two into three into eight into twelve, मतलब जीरो उसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा, मतलब उस समीकरण का हल नहीं है। तो x square, x square plus fourteen x plus twenty four, इसको भी एक एक्स से डिवाइड कर दिया, एक्स स्क्वायर है वहां, तो दोनों साइड हमने दोनों पक्षों में एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर दिया है ना, एक्स से इधर एक्स से इधर इंटू है तो एक्स स्क्वायर। हाँ, एक्स को एक्स से डिवाइड किया एक्स प्लस ट्वेंटी फोर को एक्स से डिवाइड किया twenty four by x plus fourteen, इसको देखें इस एक्स स्क्वायर को एक्स से divide x plus twenty four by x plus eleven, ठीक है। क्या मान लें अब x plus twenty four by x को टी ले लें, तो इक्वेशन क्या बन जाएगी, t plus fourteen t plus eleven equal to four, ठीक है। So t square plus eleven t plus fourteen t twenty five t plus, ठीक है, कितना आएगा, यही आएगा, करें कैलकुलेट मल्टीप्लाई माइनस फोर, कितना हो गया t square plus twenty five t plus one fifty, यही आएगा। ओके, मिडिल टर्म स्प्लिट कर लें तो टी प्लस फिफ्टीन और टी प्लस टेन, ठीक है। तो अब टी हमें तो एक्स निकालना है, तो x plus twenty four by x plus fifteen एक factor, t plus fifteen equal to zero, दूसरा factor plus ten equal to zero. समझ में आया क्या सभी? हाँ, एलसीएम ले लें, x square plus fifteen x plus twenty four, तो यहाँ से क्या आ जाएगा थ्री और एट, ठीक है, दो हल ये आ गए। इसको सॉल्व करें, x square plus ten x plus twenty four. हाँ, इसमें फैक्टर रॉन्ग किए हैं, देख लें। हाँ हाँ, इसके फैक्टर सिक्स और फोर इसके तो हो रहे हैं। ओके, मिडिल टर्म स्प्लिट कर दी हमने, तो x माइनस सिक्स और माइनस फोर। ओके, अब वॉइस आ रही है? ओके, हाँ, सॉल्यूशन सबको समझ में आ गया कैसे क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट किया हमने, किस तरह से वर्ग समीकरण में हल कर, वर्ग समीकरण में परिवर्तित करके इस समीकरण को हल किया। ओके, नोट कर लिया सभी ने?
हाँ। टोमेस, क्या बेटा क्या? मैंने बोला कि मैंने ये देख लिया यहाँ पर कि x plus two to और ट्वेल्व का मल्टीप्लाई ट्वेंटी फोर होता है और थ्री और एट का मल्टीप्लीकेशन ट्वेंटी फोर। तो मैंने इस फ़र्स्ट फैक्टर और लास्ट फैक्टर का मल्टीप्लाई किया, सेकंड फैक्टर, फिर दोनों साइड एक्स स्क्वायर से डिवाइड किया। एक्स स्क्वायर से डिवाइड किया तो एक एक्स से डिवाइड इधर कर दिया और एक एक्स से डिवाइड इधर, है ना? तो फिर x को x से एक्स स्क्वायर को x से डिवाइड किया, x 24 को x से डिवाइड किया, इस x को x से, तो 49 ऐसे ही इसमें किया। तो हमने देखा कि x plus twenty four x इधर भी है, x plus twenty four x इधर भी है, तो उसको t मान लिया। T मान लेने से वो क्वाड्रेटिक में रिड्यूस हो गई, ये क्वाड्रेटिक बन गई। क्वाड्रेटिक को सॉल्व किया तो ये एक फैक्टर ज़ीरो आ गया, ये एक फैक्टर ज़ीरो, और फिर t की वैल्यू रख दी x plus twenty four by x. तो यहाँ से फैक्टर नहीं हो रहे थे रेश, तो यहाँ क्वाड्रेटिक का फॉर्मूला लगाया और यहाँ से इजीली फैक्टर हो गए, तो फैक्टर निकाल लिए। तो हमारे पास फोर सॉल्यूशन, चार हल आ गए समीकरण के, राइट? ठीक है, समझ में आया क्या? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। हाँ, इसमें भी क्वाड्रेटिक बनती है। हम लिखते हैं मान ज्ञात कीजिए, क्वाड्रेटिक की एप्लीकेशन है। Six plus under root six plus under root six, ऐसा ये root infinite times root, under root six plus under root six plus under root six plus under root six infinite times. Okay, तो हमें इसकी वैल्यू फाइंड करना है। तो देखेंगे ध्यान से, हम मान लेते हैं कि इसकी वैल्यू x है, six plus root six plus root six plus and so. ठीक है, ध्यान देंगे यहाँ पर x equal to, मैंने ये इनफाइनाइट टाइम में से वन टाइम बाहर कर दिया, इनफाइनाइट टाइम था ये under root six plus under root six plus under root six, infinite time में से एक टाइम बाहर कर दिया। ये क्वांटिटी अभी भी क्या है भाई, इनफाइनाइट टाइम्स में से अभी ये पूरे को किससे डिनोट किया, एक्स से, इनफाइनाइट टाइम्स था, उसमें से वन टाइम बाहर कर दिया, तो ये अभी भी एक्स है। इस क्वांटिटी को हम अभी भी क्या बोलेंगे, कंसेप्ट समझ में आया क्या?
कंसेप्ट समझ में आ गया? ओके, हाँ फिर से सुने, under root six plus under root six plus under root six plus under root six, ऐसा कितने टाइम्स है? इनफाइनाइट टाइम्स, इनफाइनाइट टाइम्स। तो मैंने वन टाइम इसमें से बाहर कर दिया, कौन सा वन टाइम बाहर कर दिया? ये वाला, under root six one time हटा दिया, तो बचा हुआ अभी भी क्या है? एक्स है। भाई इनफाइनाइट में से वन टाइम वन माइनस कर देंगे, ठीक है, तब भी वो इनफाइनाइट टाइम्स ही रहेगा। ओके, तो ये वाला पार्ट मैंने वन टाइम बाहर कर दिया, तब रिमेनिंग जो है तब भी वो इनफाइनाइट टाइम्स ही है, तो उसको वापस क्या बोलेंगे? एक्स। क्यों कर दिया? हमें देखना है, एक्स से रिलेट करना है, एक्स माना है हमने उसको, है ना, एक्स हमें उसको सॉल्व करना है, तो सॉल्व करने के लिए कोई ना कोई टेक्निक या कंसेप्ट तो अप्लाई करना पड़ेगा ना, ठीक है। भाई आप बोलो अब मैं इसको आगे सॉल्व करना है तो मैं स्क्वेयरिंग करूँगा, आप बोलो क्यों की सर स्क्वेयरिंग क्यों नहीं थी? सॉल्व करना है तो कुछ, अ, कंसेप्ट तो अप्लाई करना पड़ेगा ना। तो under root six plus under root six plus under root six plus under root six infinite times था, उसमें से एक अंडर रूट सिक्स मैंने बाहर कर दिया, तो रिमेनिंग जो बचा वो तब भी एक्स ही रहेगा। ओके, अब इसकी स्क्वेयरिंग करना है, लेकिन स्क्वेयरिंग करने के लिए कंडीशन होती है, ऐसे ही स्क्वेयरिंग नहीं कर सकते, दोनों साइड सेम साइन के होना चाहिए। राइट हैंड साइड तो पॉजिटिव है तो लेफ्ट हैंड साइड भी पॉजिटिव होना चाहिए। अब स्क्वेयरिंग करोगे, ठीक है, x square minus x minus six equal to zero, middle term split करें, हाँ देखें एक्स क्या होना चाहिए था, पॉजिटिव, इसको रिजेक्ट, तो final answer under root six plus under root six plus under root six, ऐसा इनफाइनाइट टाइम्स है, उसकी वैल्यू क्या आ गई, थ्री। समझ में आया क्या? क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट हो रहा था इसलिए मैंने यहाँ पर लिया है इसको। कंसेप्ट समझ में आ गया? ओके, अब हम आगे बात करते हैं।
अभी हमने क्वाड्रेटिक का थोड़ा सा रह गया गोलू तो ये लो, ठीक है। है तो आप लोग बेटा अपने सही नाम से लॉगिन किया करो कि सब सही नाम से ही लॉगिन है। ओके, चलिए अब हमने वर्ग समीकरण क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व कर लिया, तो उससे उसके दो हल आ गए, दो तरीके से सॉल्व किया, एक तो फैक्टराइजेशन मेथड और एक फॉर्मूला मेथड। तो अगर क्वाड्रेटिक इक्वेशन ये थी a x square plus b x plus c, इसको आपने क्वाड्रेटिक के फॉर्मूले से सॉल्व किया तो उससे जो हल मिले एक्स, क्या मिला, minus b plus minus under root b square minus four a c मिला था, उसको हम डी भी बोलते हैं। ये जो डी है b square minus four a c, b square minus four a c जो क्वांटिटी है उसको क्या बोलते हैं, डी, डिस्क्रिमिनेंट, हिंदी में बोलते हैं विविक्तकरण और इंग्लिश में बोलते हैं डिस्क्रिमिनेंट। ठीक है, और जो दो हल आए हैं हमारे उनमें से एक को अल्फा बोलते हैं और एक को बीटा। इन जनरल जो दो मूल आए हैं उनमें से क्या है, अल्फा और बीटा। अगर हम प्लस साइन लेंगे तो अल्फा होगा, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, किसी को भी अल्फा बोल सकते हैं और किसी को भी बीटा बोल सकते हैं, कोई भी अल्फा हो सकता है, कोई भी बीटा हो सकता है। समझ में आया क्या मूल? तो हमें थ्री रिलेशंस, मूलों का योग, मूलों का गुणनफल, मूलों का अंतर। ठीक है, मूलों का योग, ये मूल है, अल्फा बीटा वर्ग समीकरण के मूल है। रूट, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, रूट।
रूट्स अल्फा और बीटा। तो मूलों का योग निकालना है, तो योग को किससे दर्शाएँगे? अल्फा प्लस बीटा से। तो क्या आएगा? जोड़ दो दोनों को, तो वो जोड़ोगे तो रूट डी से root D plus root D और माइनस रूट डी कैंसिल हो जाएगा, minus B minus B minus two B upon two A, two से टू कैंसिल। ये पहला रिलेशन सबको समझ में आया क्या? मूलों का योग, मूलों का योग सबको समझ में आ गया। मूलों का गुणनफल, मूलों का गुणनफल, इन दोनों का गुणा कर दें तो क्या आएगा? माइनस यहाँ से या माइनस यहाँ से कॉमन ले लें तो, और माइनस यहाँ से भी कॉमन ले लें, तो ये पहली टर्म बची बी माइनस रूट डी और दूसरी टर्म बची B plus root D upon four A square. ठीक है, गुणा किया और दोनों जगह से माइनस माइनस कॉमन निकाल के मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस हो गया। ठीक है, तो ए स्क्वायर आइडेंटिटी बन गई। कौन सी आइडेंटिटी बन गई? B plus root D, A plus B, A minus B, A square minus B square. B square मतलब D, root D root D, D आ गया। डी की वैल्यू है B square minus four A C plus four A C upon four A square. B square से B square cancel, four A C upon four A square, four से four cancel, A C upon A square, A से A cancel, formula is C by. तो डायरेक्ट याद रखना है, मूलों का गुणनफल क्या होता सी बाई ए और मूलों का योगफल क्या आया था माइनस बी बाई। अब इसी तरह मूलों का अंतर, अब मूलों के अंतर में एक दिक्कत है, इसमें से ये माइनस करोगे, इसमें से ये, दोनों को, इसलिए यहाँ मॉड लगा दो। तो अब मॉड का मतलब हो गया अल्फा माइनस बीटा भी हो सकता है, बीटा माइनस अल्फा। इसमें से इसको माइनस किया तो माइनस बी और ये माइनस बी प्लस बी हो गया, ये बी से B cancel, root D plus root minus minus plus root D, two root D by two A, तो टू से two cancel, root D by A. और यहाँ मॉड लगाया मतलब ये हमेशा धनात्मक आएगा, तो यहाँ पर भी मॉड लगाना पड़ेगा। अंडर रूट तो धनात्मक ही होता है, नीचे ये ऋणात्मक भी हो सकता है, इसलिए मूलों का योग माइनस बी बाई ए, मूलों का गुणनफल सी बाई ए, मूलों का अंतर का अऋणात्मक मान root D upon mod A, mod of mod of alpha minus beta equal to under root D upon mod A. क्या ये सबको समझ में आ गया? नोट करें, समझ लें।
हाँ, तीनों रिलेशन सभी को समझ में आ गए। जो अल्फा बीटा जो समीकरण होता है वर्ग समीकरण, उसको जो हम हल करने के बाद जो x के दो मान आते हैं उनमें से किसी एक को अल्फा से डिनोट करते हैं, किसी एक को बीटा से डिनोट करते हैं। वो तो हम स्टैंडर्ड नोटेशन ले रखें कि अल्फा बीटा से डिनोट करते हैं, आप चाहें तो पी और क्यू से डिनोट कर लें, अपनी इच्छा है वो तो। हाँ, अल्फा माइनस बीटा मूलों का अंतर, अल्फा और बीटा समझ में आ गया क्या? जिन्होंने बोला था कि अल्फा बीटा समझ में नहीं आया। अल्फा बीटा तो हमने मन से लिया, मान लिया है कि जो मूल है वो उनमें से एक मूल अल्फा है, दूसरा मूल बीटा है, राइट। मूलों के अंतर में बेटा ये, ये इसमें से इसको माइनस करना है, इसमें से इसको माइनस करें तो देखो ये माइनस बी, यहाँ लिख के बताता हूँ, minus b plus root d by two a minus minus b minus root d by two a, ठीक है। क्या हो जाएगा, LCM two a minus b plus root d plus b plus root d, ये बी से बी कैंसिल हो गया, क्या आ गया two root d by two a, two से टू कैंसिल हो गया तो रूट डी बाई ए बचा। अब ए पे मॉड क्यों लगाया, क्योंकि उधर हमने अल्फा माइनस बीटा पे भी मॉड लगा लिया कि भाई वो कभी ऋणात्मक नहीं आ सकता, अगर मॉड लगा लिया तो लेफ्ट हैंड साइड कभी ऋणात्मक नहीं आ सकती और उसके इक्वल में राइट हैंड साइड है तो वो भी कभी ऋणात्मक नहीं हो सकती, नहीं तो दोनों इक्वल कैसे होंगे, राइट। ओके, सबको समझ में आ गया क्या? तो हमने तीन चीज सीखी, मूलों का योगफल माइनस बी बाई ए, मूलों का गुणनफल alpha into beta c by a, मूलों का अंतर under root d by mod a, मूलों का अऋणात्मक अंतर। समझ में आया? क्योंकि मूलों के अंतर में हमें ये नहीं मालूम कि फ-, पहले मूल में से दूसरे मूल को घटाना है या दूसरे में से पहले को घटाना है, किसी को भी घटा सकते हैं, इसलिए मॉड लगा दिया। ओके, समझ में आया सभी को?
ठीक है, अब हमारा नेक्स्ट जो कंसेप्ट है वो है वर्ग समीकरण के मूलों और गुणांकों में संबंध। ये जो अभी हमने तीन रिलेशन पढ़े, मूलों का योग, मूलों का अंतर और मूलों का गुणनफल, ये भी क्या है? अल्फा बीटा मूल है और एबीसी क्या है? गुणांक। तो मूलों और गुणांकों में संबंध वो भी थे। अब ये नए प्रकार के हमें नए टाइप के रिलेशनशिप देखना है, वर्ग समीकरण के मूलों और गुणांकों में संबंध। ठीक है, तो पहला रिलेशन है यदि किसी वर्ग समीकरण का एक मूल शून्य, और यहाँ वर्ग समीकरण कौन सी ले रहे हैं? फिक्स है वर्ग समीकरण, इसमें सोचने की जरूरत ही नहीं। ये वर्ग समीकरण है जिसमें ए का मान शून्य नहीं है और ए बी सी वास्तविक संख्या है। ये वर्ग समीकरण, इसका पहले केस की बात कर रहे हैं। पहला केस वर्ग समीकरण का एक मूल शून्य है, है ना, यहाँ पहला केस लिखा है, यदि वर्ग समीकरण का एक मूल शून्य है, एक मूल शून्य है मतलब अल्फा और बीटा में से एक शून्य है, दूसरे का पता नहीं, केवल एक मूल शून्य है, दूसरा शून्य हो भी सकता नहीं भी, हमें नहीं मतलब, एक मूल शून्य है। अगर एक मूल शून्य होगा तो मूलों का गुणनफल जीरो आएगा, अल्फा और बीटा में से कोई भी एक जीरो हो तो योग तो जीरो नहीं आ सकता, एक जीरो है और दूसरा फाइव है तो अल्फा जीरो नहीं आएगा, लेकिन गुणनफल हंड्रेड परसेंट जीरो आएगा। ठीक है, पहला केस एक मूल शून्य है, अगर एक मूल शून्य है तो मूलों का गुणनफल शून्य होगा। मूलों, मूलों का गुणनफल का formula c by a equal to zero, तो सी इक्वल टू जीरो। बात समझ में आ गई? पहला केस समझ में आया क्या? यदि वर्ग समीकरण a x square plus b x plus c equal to zero का एक मूल शून्य है तो शर्त होगी सी इक्वल टू जीरो। दूसरे पे कोई कमेंट नहीं, दूसरा शून्य भी हो सकता है, दूसरा अशून्य भी हो सकता। तो बी जो ए बी सी है उसमें से सी हमने बोल दिया शून्य है, बी पे कोई कमेंट नहीं, और ए तो पहले से ही पता है ए शून्य नहीं। पहला पॉइंट सबको समझ में आया। अब दूसरा पॉइंट में मैं बोल रहा हूं वर्ग समीकरण का ठीक एक मूल शून्य, ठीक एक मूल शून्य होने का मतलब, और पिछले केस में लिखा है एक मूल शून्य, दोनों में क्या फर्क है? पहले केस में हमने बोला एक मूल शून्य है का मतलब एक मूल शून्य है, दूसरा शून्य भी हो सकता, अशून्य भी हो सकता, लेकिन ठीक एक मूल शून्य है का मतलब एक ही मूल शून्य है, दूसरा अशून्य। ठीक एक मूल शून्य है का मतलब केवल एक ही मूल जीरो होगा, दूसरा जीरो नहीं हो सकता। ठीक है, तो दूसरा जीरो नहीं हो सकता, एक मूल शून्य है तो एक मूल शून्य है तो मूलों का गुणनफल तो जीरो आएगी।
लेकिन मूलों का योगफल ज़ीरो नहीं आ सकता, क्योंकि दूसरा मूल शून्य नहीं। तो गुणनफल ज़ीरो है और योगफल शून्य नहीं। तो यहाँ शर्त आ गई आपकी सी ज़ीरो और बी ज़ीरो नहीं। ये बात समझ में आई क्या? दोनों केस समझ में आए? पहला केस, एक मूल शून्य है तो उसकी शर्त c equal to zero B पे कोई कमेंट। दोनों मूल शून्य है तो c equal to zero और बी पे comment b can not be zero. बात समझ में आ गई? थर्ड केस, दोनों मूल शून्य है, दोनों शून्य, दोनों मूल शून्य है तो योग गुणनफल भी शून्य होगा, योगफल भी शून्य होगा, तो c by ए भी ज़ीरो होगा और minus b by a भी ज़ीरो, तो c equal to zero तथा क्या ये सबको समझ में आया क्या? तीनों केस सभी को समझ में आ गए? तीनों केस, पहले केस में वर्ग समीकरण का एक मूल शून्य है तो c equal to zero, b पे कोई कमेंट। ठीक एक मूल शून्य है तो c zero और b zero नहीं होगा, दोनों मूल शून्य है, c भी ज़ीरो बी भी ज़ीरो, राइट? समझ में आया? चलिए चौथे केस की बात करते हैं। चौथा केस है यदि वर्ग समीकरण का एक मूल दूसरे मूल का व्युत्क्रम है। चौथा केस, वर्ग समीकरण का एक मूल दूसरे मूल का व्युत्क्रम है, तो अगर एक मूल अल्फा लिया तो दूसरा मूल बीटा की जगह क्या लेना पड़ेगा? वन बाय अल्फा। तो ये एक मूल दूसरे मूल का व्युत्क्रम है, तो alpha into one by alpha, मूलों का गुणनफल वन आएगा और मूलों का गुणनफल सी बाय ए होता है, तो सी की वैल्यू आ गई इक्वल। ये चौथा केस क्या है? यदि एक मूल, तीसरा नहीं हुआ, तीसरे में क्या था? दोनों मूल शून्य है, दोनों मूल शून्य है, हो गया नयन, दोनों मूल शून्य है, उसकी शर्त है C B zero B B zero. Clear? Okay. हाँ, अब चौथा केस, यदि वर्ग समीकरण का एक मूल दूसरे मूल का व्युत्क्रम है, एक मूल दूसरे मूल का व्युत्क्रम है, तो एक मूल है अल्फा और दूसरा मूल है वन बाय अल्फा, तो दोनों का गुणनफल क्या आएगा? वन। तो गुणनफल का formula C by A equal to one, C equal to. पांचवा केस, दोनों मूल एक दूसरे के, दोनों मूल एक दूसरे के विपरीत चिन्हों के, दोनों मूलों के चिन्ह विपरीत हैं, मतलब एक धनात्मक है और एक ऋणात्मक। ये बात समझ में आ गई क्या? एक धनात्मक है और एक ऋणात्मक, दोनों मूल विपरीत चिन्हों के। अगर एक धनात्मक और एक ऋणात्मक मूल है तो उनका गुणनफल ऋणात्मक आएगा। अगर अल्फा बीटा विपरीत चिन्हों के हैं तो गुणनफल ऋणात्मक। गुणनफल का formula c by a is less than zero. इसको आप c into a less than zero भी लिख सकते हैं। रीजन मालूम है क्यों? सी अपॉन ए नेगेटिव और सी ए नेगेटिव क्यों? क्योंकि इसमें ए हमें पता है कि ए तो कभी जीरो है ही नहीं। हम किस वर्ग समीकरण के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं? A x square plus b x plus c equal to zero, जहाँ ए का मान शून्य नहीं है। तो सी बाय ए नेगेटिव लगाओ या सी इंटू ए नेगेटिव लगाओ, दोनों एक ही बात। समझ में आ गया? छठा पॉइंट है, यदि वर्ग समीकरण के मूल, यश क्या रिपीट करूँ फिफ्थ में, अल्फा और बीटा विपरीत चिन्हों के हैं। यदि समीकरण के मूल विपरीत चिन्हों के हैं, विपरीत चिन्ह का मतलब समझते हो, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, तो उनका गुणा करेंगे तो नेगेटिव आएगा। एक धनात्मक और एक ऋणात्मक संख्या का गुणनफल, तो दोनों मूलों का गुणनफल नेगेटिव आएगा। मूलों के गुणनफल का formula c by a is less than zero. मैंने बोला c by a less than zero लिखो या c into a less than zero लिखो, दोनों एक ही बात है, क्योंकि ए का मान शून्य हर जीरो कभी हो नहीं सकता। वर्ग समीकरण का केस लिया है हमने। ओके, हाँ, छठा केस की बात कर रहा हूं। यदि वर्ग समीकरण के मूल परिमाण में समान किंतु विपरीत चिन्हों के, परिमाण में समान मतलब मैग्नीट्यूड उनका इक्वल है। अगर एक मूल अल्फा है तो दूसरा मूल का परिमाण तो अल्फा ही होगा, लेकिन चिन्ह अलग है, माइनस अल्फा। अगर एक मूल प्लस अल्फा है तो दूसरा मूल माइनस अल्फा होगा। यदि वर्ग समीकरण के मूल परिमाण में बराबर किंतु चिन्ह में विपरीत, और इसमें परिमाण बराबर नहीं था, अब एक मूल अल्फा तो दूसरा माइनस अल्फा लेना पड़ेगा, परिमाण में बराबर किंतु विपरीत चिन्हों के, तो एक अल्फा और एक माइनस अल्फा, तो मूलों का योग, ये पहला मूल ये दूसरा मूल जीरो, तो मूलों के योग का फॉर्मूला तो minus b equal to zero, मतलब बी इक्वल। तो यदि किसी वर्ग समीकरण, यदि किसी वर्ग समीकरण के मूल परिमाण में बराबर किंतु विपरीत चिन्हों के हैं तो कंडीशन क्या आएगी, बी इक्वल टू जीरो। समझ में आया क्या ये सिक्स केस? ओके, अब हम सेवंथ केस की बात कर रहे हैं। देखिए सेवंथ केस वेरी इंपॉर्टेंट।
चलिए। सेवंथ केस, यदि वर्ग समीकरण के गुणांकों का योग शून्य है, वर्ग समीकरण सबके लिए एक ही है, A x square plus B x plus C, उसके गुणांकों का योग, गुणांक कौन कौन से हैं, ए बी सी, अगर इन गुणांकों का योग शून्य है तो उस वर्ग समीकरण का एक मूल एक होगा तथा दूसरा मूल सी बाई ए होगा। ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हमने क्या बोला, ये वर्ग समीकरण थी हमारी A x square plus B x plus C equal to zero, इसके जो गुणांक हैं ए बी सी, इनका योग शून्य है, गुणांकों का योग शून्य, तो आप डायरेक्ट लिखो इसका एक मूल एक होगा और दूसरा मूल सी बाई ए होगा। प्रूव कर सकते हैं कैसे होगा। बी की वैल्यू निकाल ली यहाँ से, बी की वैल्यू रख दी, minus A minus C x plus C equal to zero, तो A x square minus A x minus C x plus C equal to x common, A x common, x minus one minus C common, x minus one, तो x minus one A x minus C equal to zero. तो ये point x minus one equal to zero और a x minus C equal to, तो एक्स इक्वल टू वन। समझ में आया? तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सा पॉइंट है? यदि वर्ग समीकरण के गुणांकों का योग शून्य है तो एक मूल वन होगा और दूसरा मूल सी बाई ए प्लस बी प्लस, है ना। जैसे अब इस पर बेस्ड क्वेश्चन आपको आ जाए कि P minus Q x square plus Q minus R x plus R minus P equal to zero, वर्ग समीकरण हल कीजिए। P minus Q x square plus Q minus R x plus R minus P equal to zero. तो आप ध्यान से देखो, गुणांक देखो ध्यान से, पहला गुणांक है पी माइनस क्यू, दूसरा गुणांक है क्यू माइनस आर, तीसरा गुणांक है आर माइनस पी। ध्यान से देखो इन गुणांकों का योग शून्य है, कुछ सॉल्व करने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट लिखो एक मूल होगा एक और दूसरा मूल होगा सी बाई ए। समझ में आया कि सभी को कंसेप्ट समझ में आया सभी को? ओके, तो सेवंथ पॉइंट सभी को क्लियर हो गया है ना। तो हमने मूलों के गुणांक, मूलों के गुणांक और मूल वर्ग समीकरण के मूल और गुणांकों में संबंध लिखा, मूलों और गुणांकों में संबंध है ना। तो सेवन पॉइंट्स हमने देखे, क्लियर हुए सभी को। चलिए नेक्स्ट पर आते हैं।
ये क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए, के का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए समीकरण, के का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए समीकरण माइनस के इक्वल टू जीरो। ये समीकरण है जहाँ के कोई भी वास्तविक संख्या है। ये वर्ग समीकरण है। दो क्वेश्चन दिए, के का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए समीकरण का एक मूल दूसरे का व्युत्क्रम है। इस वर्ग समीकरण का एक मूल दूसरे का व्युत्क्रम है तो के का मान ज्ञात करना है। कर सकते हैं सभी? अभी पढ़ी कंडीशन हमने, क्या है कंडीशन? यदि वर्ग समीकरण का एक मूल दूसरे मूल का व्युत्क्रम है तो c बराबर a पड़ा है, अभी प्रूव किया था c इक्वल्स टू ए। यहाँ c क्या है? माइनस के, और a क्या है? वन। तो आंसर क्या हो गया? K की वैल्यू में। समझ में आया क्या? पहले क्वेश्चन का सॉल्यूशन सभी को समझ में आ गया। क्वेश्चन दिया है वर्ग समीकरण x square minus k plus three into x minus k equal to zero का एक मूल दूसरे मूल का व्युत्क्रम है तो के का मान, तो सी बराबर ए। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन बोला है के मूल परिमाण में बराबर किंतु विपरीत चिन्हों के, किसी वर्ग समीकरण के मूल परिमाण में बराबर किंतु विपरीत चिन्हों के हैं, तो आज ही कंडीशन पढ़ी हमने, b इक्वल टू जीरो है ना। अगर एक मूल अल्फा दूसरा मूल माइनस अल्फा है तो योग जीरो हो जाता है माइनस बी बाई ए, तो b equal to zero. B क्या है यहाँ पर? Minus k plus three equal to zero, तो माइनस दोनों साइड मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस हो गया इधर के इक्वल टू माइनस। दूसरे क्वेश्चन का answer k equal to minus three. सबको समझ में आया क्या? दोनों कंसेप्ट समझ में आए सभी को? के इक्वल टू माइनस, दोनों क्वेश्चन समझ में आए? ओके, नेक्स्ट पर आते हैं। सेकंड क्वेश्चन, P के उन सभी मानों का समुच्चय ज्ञात कीजिए जिनके लिए समीकरण three x square plus two x plus p into p minus one equal to zero के मूल विपरीत चिन्हों के के मूल विपरीत चिन्हों के। परिमाण में बराबर नहीं बोला है, केवल विपरीत चिन्हों के। P के उन सभी मानों का समुच्चय ज्ञात कीजिए जिनके लिए वर्ग समीकरण के मूल विपरीत चिन्हों के हैं। परिमाण में बराबर नहीं बोला, विपरीत चिन्हों के हैं। तो आज ही कंडीशन पढ़ाई c upon a less than zero या c into a less than zero एक ही बात। सभी को मालूम है c upon a less than zero क्यों? क्योंकि अगर मूल विपरीत चिन्हों के हैं तो अल्फा इंटू बीटा नेगेटिव होगा, अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू सी बाई सी क्या है यहाँ पर? P P minus one, a क्या है थ्री लेस देन ज़ीरो। असमिका बन गई, इस असमिका को हल करना है। तीन का गुणा क्योंकि तीन धनात्मक है। कौन सी मेथड अप्लाई करेंगे मालूम है सभी को? कौन सी मेथड इस असमिका को हल करने की कौन सी मेथड यूज कर रहे हैं? Negative, positive, positive, negative, open interval zero to one. Wavy curve method, interval method, क्योंकि असमिका बन गई, असमिका बनेगी तो हमें हल करने के लिए वही मेथड लगाना। कंसेप्ट सबको समझ में आया? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। हाँ, यदि वर्ग समीकरण x square plus a x plus eight equal to zero, वर्ग समीकरण क्या है? X square plus a x plus eight equal to zero के मूलों का अंतर दो है तो ए का मान ज्ञात कीजिए। के मूलों का अंतर दो है, मूलों का डिफरेंस, तो अगर हमने मूल अल्फा बीटा मान लिए तो मूलों का अंतर दो दिया है, और मूलों के अंतर का फॉर्मूला आज ही पढ़ा, under root d upon a. Confuse नहीं होना, वो ए अलग है, वो a x square x square का गुणांक ए है फॉर्मूले में, यहाँ ए अलग है, ठीक है, वो ए और ये ए सेम नहीं है, तो यहाँ इसलिए फॉर्मूला ना लिखते हुए एक ही वैल्यू रखना चाहिए।
Clear? Alpha minus beta, मूलों का अंतर टू है, मूलों के अंतर का formula under root D upon A, वो ए कौन सा ए फॉर्मूले में? एक्स स्क्वायर का गुणांक, और इधर एक्स स्क्वायर का गुणांक है वन। क्लियर? अब under root D equal to two, D क्या है इस वर्ग समीकरण का? विविक्त कर, तो D equal to four, D का फॉर्मूला बी स्क्वायर, बी की जगह ए है, B square minus four A C, four A C, A square minus thirty two equal to four, A square equal to thirty two plus four thirty six plus minus six. सबको समझ में आया क्या? ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। एबीसी में संबंध ज्ञात कीजिए यदि वर्ग समीकरण a x square plus b x plus c equal to zero का एक मूल दूसरे मूल का एन गुना है। क्या बोल रहे हैं रविशंकर? पिछली स्लाइड दिखाऊं? दिखाता हूं भाई, ये लो, हो जाए तो बता देना सर। ओके, हाँ देखें, यदि एबीसी जो गुणांक है समीकरण वर्ग समीकरण के गुणांक हैं a x square plus b x plus c equal to zero, ABC में संबंध निकालना है यदि वर्ग समीकरण का एक मूल दूसरे, दो क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन है, यदि एक मूल दूसरे मूल का एन गुना है और दूसरा क्वेश्चन है एक मूल दूसरे मूल का वर्ग है, तो दो क्वेश्चन है। पहले हम पहला क्वेश्चन कर रहे हैं, फर्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं, एबीसी में संबंध ज्ञात कीजिए, ये एबीसी में रिलेशन निकालना यदि एक मूल दूसरे मूल का एन गुना, तो ध्यान देना मूल क्या मान लोगे, एक अल्फा और दूसरा मूल क्या मान लोगे, एन अल्फा। समझ में आया? एक मूल दूसरे मूल का एन गुना है, तो एक मूल अल्फा माना तो दूसरा मूल क्या मानोगे, एन अल्फा। अब देखो फॉर्मूले लगाएंगे, मूलों का योग, मूलों का योग क्या होता है, माइनस बी बाई, मूलों का गुणनफल दूसरा रिलेशन, सी बाय रख दिया। अब देखो क्वेश्चन में हमें एबीसी में रिलेशन निकालना और साथ में एन में भी रिलेशन आएगा। अल्फ़ा मन से लिया गई चीज़ थी जो क्वेश्चन में प्रोवाइडेड नहीं है तो अल्फ़ा का हमें विलोपन करना पड़ेगा। तो अल्फ़ा का विलोपन करने के लिए हम यहाँ अल्फ़ा कॉमन ले लें तो one plus n minus b by a तो अल्फ़ा का मान आ गया minus b by a one plus n या एन प्लस वन। ये समीकरण एक। यहाँ हो गया n into alpha square equal to c by a n alpha square रखें minus b by a n plus one whole square equal to c by a, right. तो देखें ध्यान से, n b square upon a square n plus one whole square equal to c by a. देखो एक ए से एक ए कैंसिल हो जाएगा, तो रिलेशन फाइनली आ गया n b square n b square equal to a c n plus one whole square. ये ए बी सी और एन में संबंध है। समझ में आया सभी को? एक मूल दूसरे मूल का एन गुना है, तो हमने मूलों का योग लिखा, मूलों का गुणनफल लिखा, मूलों के योग से अल्फा का मान निकाल के मूलों के गुणनफल वाले रिलेशन में रख दिया, एक ए से एक ए कैंसिल करके n b square equal to a c n plus one whole square, right. अब दूसरा क्वेश्चन है, सेकेंड पार्ट, सेकेंड पार्ट ध्यान से देखें। एक मूल दूसरे मूल का वर्ग है, तो एक मूल को अल्फा लिया, दूसरे मूल को अल्फा स्क्वायर लिया, ठीक है। देख लें पहले, तो मूलों का योग लगाओगे माइनस बी बाई ए, मूलों का गुणनफल लगाओगे सी बाई, तो यहाँ से अल्फा क्यूब आ गया सी अपॉन, ठीक है। अब क्या करें हम, अल्फा का विलोपन करना है, तो पहला जो समीकरण है इसकी क्यूबिंग कर दें। अगर क्यूबिंग मतलब दोनों पक्षों का घन कर दें, करते हैं तो a cube plus b cube plus three a b in bracket a plus b, सबको आती है identity, equal to minus b cube upon, ठीक है। हाँ, अल्फा क्यूब की value c by a, alpha six c square by a square है ना, अल्फा क्यूब का square, three alpha cube three c by a, alpha plus alpha square, मूलों का योग minus b by a minus b cube by cube, ठीक है। अब हम ये सेकंड क्वेश्चन के लिए रिलेशन निकाल रहे हैं, तो देखें ये ए है, ये ए स्क्वायर, ये ए स्क्वायर, ए क्यूब, दोनों पक्षों में ए क्यूब का गुणा कर दें। यहाँ ए क्यूब का गुणा करेंगे तो ए स्क्वायर सी, यहाँ भी ए क्यूब का गुणा करेंगे ए सी स्क्वायर, माइनस हो जाएगा ये ए क्यूब का गुणा minus b cube. तो ये रिलेशन आ गया। वैसे और सिंप्लीफाई करके लिख दें, a square c a c square plus b cube equal to three a b c, और बेटर फॉर्म में लिख दिया। समझ में आ गया क्या सभी को? ओके, तो ये दो क्वेश्चन थे इसी में। तो किस तरह से हम दो रिलेशन मूलों का योग और मूलों का गुणनफल का उपयोग करते हैं, एक से अल्फा निकाल के दूसरे में रख देते हैं। हाँ, तो आज हमने जो थ्योरी पढ़ी वो सभी को समझ में आया क्या? नेक्स्ट क्लास में इसके आगे कंटिन्यू करेंगे। आज जो असाइनमेंट दिया था मैंने कल, उसका सॉल्यूशन सेंड किया था, क्वेश्चन हुए आप लोगों से? एक्सरसाइज वन के फिफ्टीन क्वेश्चन दिए थे। ओके, तो कल अब मंडे के लिए असाइनमेंट रहेगा एक्सरसाइज वन के आगे के क्वेश्चन, मतलब एक्सरसाइज वन कंप्लीट करना है। हाँ ठीक है, थोड़े से एक्सरसाइज के क्वेश्चन बिगिनर बॉक्स के कंपैरिजन में टफ हैं, मालूम है सभी को। ओके, तो नेक्स्ट कल कंटिन्यू करते हैं इसके आगे।